जहां तक आप इस एंकाउंटर की बात कर रहे हैं इसमें चार लोग मरे गए थे चार में से दो पर जिनकी बोडी आज एक्जियूम की मेजिस्टेरिल इंक्वारी ओर्डर की गई है उसमें government ने बहुत serious action लिया उस पर लेकिन चार में से दो पर बाकी दो कौन थे बाकी दो terrorist थे दो terrorist थे उस पर कोई ही वो नहीं है उस पर कोई objection नहीं किसी को सब के सब मान रहे हैं हाँ वो दो terrorist थे now encounter हुआ है एक घर में जिस घर में ये owner थे और वो दो इनके tenant थे और एक और tenant था अब encounter में जब गोली चलती है वो ये देख करके नहीं चलती है कि सामने कौन है और ये दोनों के दोनों भी हमारी government ने हमारी जमो कश्मीर government और साथ में police operation था आर्मी का नहीं था पुलिस में 90% कश्मीरी Muslim लड़के हैं अब police ने encounter किया है उसमें और उसमें दो terrorist मारे गए हैं जब एक encounter हो रहा होता है उस टाइम पर लाइंडलोड को भी गोली लग गई अगर वो नहीं involved थे किसी तरह के terrorism में तो बहुत गलत हुआ है और उस पर बिल्कुल इंसाफ होना चाहिए लेकिन encounter state में यह जब गोलियां चलती है ऐसा तो हमने देखा न आपके टील पी का प्रोटेस्ट हुआ तो तो मशीन गंसे आपके पुलिस वालों को मार दिया गया ऐसा उस समय देख पायता है कोई यह गोली जब चलती है तो वो यह देखती है कि यह इन्नोसेंट है नहीं तो यह बात तो पुलिस स्टार्टिंग से बोलती रही है कि मैंने तो सि पूछ रही हूं आपसे मैं मैं अप यह बच्ची जूट बोल रही है आप यह कहेंगे अरे एक बाद आपको मैं ऐसे बहुत सारे वीडियो आते हैं जो के आपके आएसाय या आर्मी के मेडिया से बनते हैं वह बच्ची हो तब पर लाहोर की कुशलो जी यह बात भी आप हम अचे आली रजासाब चीक है मैं दुबारा आती हूं ठीक है रोहित आपकी तरफ में आना चाहूंगे मेरे कश्ची में सवाल पूछने के ज़रूएत नहीं है आप यह किनी तोहर पे जवाब देना चाहेंगे हामिद साब की बातों का राली साब की बातों का दूंगा और ह आली चीज़नों नहीं बोला डेट बॉड़ी इस क्यों नहीं दी जा रही है तो शायद इनको ख़बर नहीं पता डेट बॉड़ी दफना दी गई थी पुलिस ने दफना ही थी वापस निकाल ली गई है और उनकी फैमिली को दे दी गई है दूसरी चीज़ फेक बता रहे हैं क्या असलियत थी वो तो इंक्वाइरी के बात पता लगेगा लेकिन अगर मेरे घर में कोई टेर्रेस्ट रह रहा है और पुलिस एंकाउंटर करती है तो पुलिस जब गोली चलाएगी तो वो गोली नहीं देखती कर कहा जा रही है सीधी सी बात है क्योंकि टे या एसा का पाकिस्तानी गोली है हो जो के सिर्फ यह देखती हो कर टुरिस और इन्नोसेंट नहीं लगेंगी तो वो गोली हमें दे समया देदे। तो उसने खुद बोला था कि मुझे एंकाउंटर वाली साइट पर लेकर जाओ, जा करके रोक लूँगा, जब वो आप टर्रिस को समझाने जा रहा था, टर्रिस ने उसे गुली मारी थी, आप अकबार पढ़िये, तीके गलत नहीं है, अकबार पढ़िये, मैं उस बंदे का सारी डीटियल लेकर बैठाओं पहले से, इसके बाद, पैलेट गंस यूज होती ह इन्यावले केस का बता है, उसमें क्या, वो क्या कर रही थी, वो क्या वो सड़क पे थी, वो प्रोटेस्ट कर रही थी, वो तो अपने घर पे उपर खिड़की पे खड़ी थी, तर एक मिर्ट पहले मुझे सारी जवाब दे ती, जब पैलेट गंस की बात आप ने की, तो प पत्थर लेके बैठे हूँ हैं तो इसका मतल वो आपको बत्थर मारते हैं कि चले यहां से, आप लोग जबरदस्ति कापेज हैं आपकी भारती फॉल्पर बढ़ दस्ती वहां पे कड़ी हूई है, वो नहीं चाहते हैं कि आपको पूछे ने को लोग क्या चाहते हैं, जब और च्णि क्या देल जी इतना चाहते हैं जब यहांचा पीजिर जिजिजिग फरमाईए तो यही नहीं पता कि बैलेट गान इसी पर भी नहीं चलाई जा सकती इसका मतलब यह ऑंको जो उलाए हैं यह तो कुद इतराफे जुर्म कर रहे हैं जो तारी दुनिया जाता है पैलेट गंग चलाना ही दुनिया में गहर कानूनी करार दे दिया गया है चाहे वो नौजवान हो, मर्द हो, औरत हो आप बच्चों की बात तक करें कि बच्चे क्या करते जाते हैं आप इस वक्त धरें कि अब बच्चे तक, नौजवान तक अजादी के इलावा किसी चीज़ पर कम्प्रोमाइज दिग दो यह बात आप भी है हमारे पास भी है, हमारी आर्मी के बास सारी गंज है पैलेट गंवान क्यों चल रही थी क्योंके कोई मरेना, दूसरी चीज़ पिजा जी और आपके यह दोनों के दोनों जो गैश्ट बैठे हैं, बच्चा जो पत्थर बाजी कर रहे हैं। इसको बहुत बादी हाँ। पत्थर बाजी करते हैं या इनके घर के कतने बच्चे में। पठ्थर वाइज कर रहे हूंगे या उनको पाकिस्तान की सर्वेसें बेज रहे होंगे पथर्वाजी नहीं रहे है और आप उसे सपोर्ट कर रहे हैं यह कौन सा तरीका है आप कश्मीरी बच्चों का पत्थर वाजनाना चाले हैं और कैसे सब्सक्राइब आदमिया आपने भ आप पूछें क्श्मीरी जवान इंडियन पुलिस और इंडियन आर्मी जोईन करके बैठाइज उनको नहीं मिलती है वो बच्चों से पत्रवाजी करा रहे हैं कश्मीरी जवान हमारे साथ यहां बिजनस कर रहा है यहां पर इस सेम लेकर आथा है अच्चे इसकी आरे सामने अच्चों से पत्रवाजी करें